अब जेल के अंदर किसी इंसान के अंग गिरने लगते हैं और थोड़ी देर बाद वो आपस में जुड़कर एक बड़े से मॉन्स्टर की शक्ल ले लेते हैं। वो क्रिएचर पुलिस वाले को मारकर बच्चों की तरफ़ बढ़ने लगता है, लेकिन वो बच्चे जेल तोड़कर वहाँ से भाग जाते हैं। वो लड़का उस मॉन्स्टर का ध्यान भटकाने की कोशिश करने लगता है और वो लड़की इस मॉन्स्टर को खत्म करने के लिए उसी लड़की के घर पर जाती है जिसकी वो परछाई थी। अब वो मॉन्स्टर उस लड़के को मारने के लिए गाड़ी के सारे शीशे तोड़ देता है, लेकिन इससे पहले कि वो उस लड़के को कुछ कर पाता, लड़का अपनी कार के साथ उस मॉन्स्टर को भी ठोक देता है। दूसरी तरफ़ स्टेला उसी घर में आ जाती है, जहाँ पर उस लड़की की आत्मा रहती थी। स्टेला उस आत्मा से इन सभी घटनाओं के पीछे की वजह पूछने लगती है, जिस पर वो आत्मा बताती है कि काफ़ी साल पहले उसका परिवार यहाँ पर रहा करता था और उनकी काफ़ी सारी फैक्ट्री थी। एक दिन उन्होंने फैक्ट्री का कचरा तालाब में फेंक दिया था, जिसका पानी पीकर उस शहर के बच्चों की जान चली गई थी। लेकिन उसके परिवार वालों ने इन सभी का आरोप उस लड़की के ऊपर लगा दिया और जब उस लड़की ने इस आरोप को कबूलने से मना कर दिया तो उसके परिवार वालों ने बिजली के झटके देकर उसे मार दिया, जिसके बाद शहर में अफवाह फैल गई कि वो लड़की काला जादू करती थी। स्टेला उस लड़की की आत्मा से कहती है कि वो ये सारी सच्चाई लोगों के सामने लाएगी, जिसके बाद वो आत्मा वहाँ से गायब हो जाती है और सब कुछ पहले की तरह ठीक हो जाता है।